मुगल सराय स्टेशन का नाम बदला गया किनके नाम पर रखा गया क्या थे दिन दे आलुपाध ध्याए रेल मंतरी थे बित मंतरी थे परधान मंतरी थे देस के किसान आंढोलन में सहीद हो गये थे क्या कि मजदूरगे आंदोलन में सहीद हुए थे हिंदू मुसल्मान का जो खेला चल रहा है उसके लिए शुटेवल नाम है दिन द्यालुपाध्याय और रेल मंत्री थे लाल भादुर सास्त्री मुगल सराय में ही पैदा हुए और रेल मंत्री रहते हुए एक रेल दुर्घटना हो गई थी तु बताया नहीं कि मालिया से वो मिले हैं बताया कि मालिया से मिले हैं इंतजार करते रहे सेटिंग किया होगा कि मालिया को मत बोलना यार कि तुम से मिले थे मालिया कहा कि नहीं पैसा तो हम लेकर के आया है हमको वापस देश बुलाओ बुला भी आओगे चुनाओ है यार सब तो मालिया ने कहा कि नहीं हम मिले थे जब मालिया ने कहा कि हम मिले थे तो जेटली भी बोले कि हम भी मिले थे थोरी देर के लिए मिले थे मुझे माल्या पे भरोसा नहीं है बिलकुल भी भरोसा नहीं है जैसे हम देखें हैं लाल बहादुर सास्त्री भी रेल मंत्री थे महात्मा गांधी थे तमाम तरीके के लोग थे क्या ये भरोसे के काबिल हैं इन पर भरोसा किया जा सकता है ये पहले नहीं बताये कि मिले थे जो मालिया ने कहा कि मिले है तिन्होंने कहा कि हम मिले थे, थोरी देर के लिए मिले थे, तुरंत बीजेपी आ जाती है, एक तो इनके जो सारे मंत्री हैं, एक मंत्री तो बोल दिया यहां तक, कि विपक्च के उलजुलूल सवालों का जवाब लेने के लिए पधान मंत्री नहीं है, हम जवाब देंगे, तो कानून मंत्री का जो सवाल होगा, उस पे ग्रिह मंत्री बोलेंगे, ग्रिह मंत्री के सवाल पे बित मंत्री बोलेंगे, बित मंत्री पे जरक्षा मंत्री बोलेंगे, कोई भी मंत्री अपने मंत्राले से जड़ा हुआ बात नहीं बोलेगा, बाकी दुनिया भर की बात ब तो बोला उससे पूछिएगा कि दो जोर दोर बडाबर कितना होता है तो पहले चेक करेगा कि कॉंग्रेस के वक्त में कितना होता था अरे तब भी चार होता था आप भी चार होता है और आगे भी चार होगा इसमें क्या दिक्कत है हर बात के लिए बात को गुमराह के से करना है तो बित मंत्री के बचाओं में आई भाजपा और भाजपा नहीं उस दिन तो बित मंत्री पार्लामेंट गए ही नहीं थे एक लाल जो है ट्रेन नहीं चला रहे थे ट्रेन जो है ट्रेन का ड्राइवर चला रहा था लाइन में का काम है लाइन चेक करना लेकिन रेल मंत्री ने जिम्मेबारी लेते हुए कहा कि हम इस्तिफादेंगे क्योंकि हम रेल मंत्री है हमारे राजकाज में रेल की दुरगटना हो रही ह है और मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं कि आपको रिल मंत्री का नाम भी याद नहीं होगा क्योंकि कोई भी मंत्री अपना काम करेगा तब तो उसका नाम आपको याद रहेगा अब देश का परधान मंत्री जो है वो विदेश मंत्री का है जूट क्या है हर बात को कैसे ट्विस्ट किया जाता है कैसे इतिहास को तोरा मरोडा जाता है कैसे गांधी जी का भी चस्मा इस्तेमाल कर लिया जाता है मने कहते हैं ना मुख में राम बगल में छूडी मुख में नाथू राम बगल में गांधी ये कैसे इस्तेमाल कर रहे ह सब कुछ कहेंगे गांधी जी महान आदमी थी है गांधी जी अपना पकाना साफ करते थे गांधी जी साधा जीवन ऊच विचार करते थे और गांधी जी का कोई भी चीज अपने उपर लागू नहीं कराएंगे ना साधा जीवन उच विचार लागू करेंगे ना रूरल एकॉनमी को लागू करेंगे ना किसानों की आत्म हत्या पे कुछ बोलेंगे ना गांधी की हत्या पे कुछ बोलेंगे कोई एक मंत्री कोई एक बड़ा नेता कोई एक responsible बेक्ती जो खुल करके कहे कि गांधी की हत्या नातूराम गोडसे ने की इसलिए हम गाठोराम गोडसे को आतनकवादी समझते हैं गाठोराम गोडसे को मुर्दाबाद कहते हैं किसी में हिम्मत नहीं है ये कहने की और अपनी नाकामी को छुपाने के लिए सारा का सारा दोस जो है वो किसी और के सर पे मढ़ देना है मसलन भाजपा ने कहा कि NPA जो है वो तो कॉंग्रेस के टाइम पे हुआ था करप्सन जो है वो तो कॉंग्रेस के टाइम पे हुआ था कॉंग्रेस के टाइम पे महंगाई नहीं थी क्या तब पेट्रोल महंगा नहीं मिल रहा था अरे किसान आत्मत्या तो कॉंग्रेस के बक्त में भी होता था हम स्विकार करते हैं भाई कि यह सारी समस्या जो है 2014 से शुरू नहीं हुई है यह हम स्विकार करते हैं लेकिन अगर यह आप कह दें कि तू चोर मैं चोर इसलिए च इसे मालने यह सवाल में आपके सामने रख रहा हूं इन पीए था करप्षन था इन जो समस्याएं हैं इस समस्या से ही निजात के लिए लोगों ने आपको प्रधानमंत्री बनाया नया सरकार चुन करके लाया नहीं तो वही लोग कॉंटीन्यू कर रहे होते क्या दिक्कत है कम से कम इतिहास तो जूट नहीं बोलते न मनोहन सीम्ग करहे लिखे वेक्ति हैं कम से कम- एकॉनमी पढ़े हुए थे, एकॉनमी समझे हुए थे, तो कोई एकॉनमिक डिसीजन लेते, तो दी मोनेटाइजिशन जैसा ब्लंडर तो कम से कम नहीं किये होते, ये तो होता न, मैं किसी के समर्थन में नहीं बोल रहा हूँ, आज जब मैं गांधी की बात कर रहा हूँ, ला क्या मतलब होता है, हर सवाल को गुमराह करके, आप नहरू के पास पहुचा देना चाहते हैं, अजीब बात है, मुझे तो लग रहा है कि इस दिन, आप लोग भी इंतजार कीजिए, किसी दिन स्टेटमेंट आएगा, मोदी जी का, मोदी जी जैसे कह रहे हैं न, कि इतने सा का गढ़ा है, सतर साल में कॉंग्रेस ने इस देश को लूट लिया है, तो उसको ठीक करने में वक्त मिलेगा, एक तो सतर साल जब ये बोलते हैं, तब जो है ये उसमें बीपी सिंग को भी जोर लेते हैं, अटल बहारी बाजपई के छे साल को भी जोर लेते हैं, और इनका ये मानना है कि अटल बहारी बाजपई का जो 6 साल था, उसमें भी कोई काम नहीं हुआ था, उससे भी आगे बढ़कर के कोई इनका समर्थक तो ये जाके कह देता है, कि 1100 साल के बाद जो है कि हिंदू प्रधान मंतरी बना है, इस पे विचार कीजिए, कि गांधी क्या कहते गांधी कहते थे, कि इस्वर अल्ला तेरे उनाम सबको सनमती दे भगवान, आज देश का जो प्रधान मंतरी है, वो कबरिस्तान और समसान की बात कर रहा है, आप हिंदूस्तान की बात कीजिए, आप कबरिस्तान और समसान की बात क्यों कर रहे हैं, आपको हिंदूस्तान की बात करने के लिए इस देश का प्रदान मंतरी बनाया गया है लेकिन आप हिंदुस्तान की बात नहीं करेंगे यह जो situation है इस situation में हमको यह विचार करना परेगा कि हम किस तरीके से देश का निर्मान करेंगे और देश का निर्मान करने के संबंध में एक important बात मैं आपको बता दूँ इस देश का जो democratic procedure है उस procedure पे हमको इस्तिक होना परेगा क्या है procedure प्रोसीजर ये है कि पिछली सरकार की जो गलतियां थी उन गलतियों से जनता नाखुस थी और जनता ने parliamentary democracy में नए लोगों को अपना मत दिया और नए लोगों की सरकार बनी अब नए लोगों की जब सरकार बनी वो भी यदी गलती कर रहे हैं वो भी जो वादा किया वो यदी पूरा नहीं कर रहे हैं तो उनको भी सत्ता से जाना चाहिए यही लोकतंत्र है यही parliamentary democracy है यह हमको दिमाग में डालना चाहिए और यह बात हमारे दिमाग में ना आए इस दिसा में हम सोच ना पाए इसी लिए यह जो आप कहते हैं ना सच का तो छोड़ दीजिए जूट जो है वो इस तरकदर हमारे दिमाग में घुसाया जा रहा है कि हम सच के इर्दगिर्द भी नहीं पहुँच बाते हैं और वो क्या है साब साब कहते हैं कि NPA कॉंग्रेस के वक्त में इतना लाख करोड हो गया था होगा लेकिन आप से तो हिसाब हम तब का पुछेंगे ना जब आप अपरील 2014 से लेकर के अपरील 2018 के बीच में तीन लाख सोलह हजार करोर रुपया जो है लोन का कॉर्पोरेट लोन का माफ कर दिये हैं बित मंत्री रहते हुए यह सवाल तो हम आप से जाएगा कि कॉंग्रेस ने जो गलती की है उसकी वज़े से आज जो भी समस्या है वो देश जूज रहा है तो कल को अपनी नाकामी चुपाने के लिए परधान मंत्री कह देंगे कि पिछले 5 साल में हम कुछ इसलिए नहीं कर पाया है क्योंकि हम कॉंग्रेस के वक्त में पै और लोग तंत्र में जो हमने पढ़ा है मने हम डिगरी भी दिखाने के लिए तयार है हमारे डिगरी देख लिजए हमने जो पढ़ा है हमने ये पढ़ा है कि लोग तंत्र में लोग सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं और आज लोग के सवाल को अलग-अलग तरीके से गुमरह किया जा रहा है बुनियादी सवाल क्या है बुनियादी सवाल ये है कि देश के भीतर सिक्षा में बजट कटवती क्यों की जा रही है यदि इस देश के गरीब लोग नहीं पढ़ेंगे इस देश के आम आवाम नहीं पढ़ेंगे इस देश में महलाओं को सिक्षा नहीं किसान ही उगाते हैं वो इसक्षान आत्म हत्या कर रहे हैं यह सवाल है मजदूरों को उनके निव्टम मजदूरी नहीं मिल रही है आए दिन सफाई कर्मचारी गटर में उतर करके जहरीली गयस से मर जा रहे हैं और सरकार के जो समर्थक हैं वो अजीवों गरीब बयान देते ह एक तो जजज सहाब हैं मने नयाय पालिका भी रोदी होगी उनके उस सवाल से एक जजज सहाब ने कहा कि मोर मोरनी के आंख में आंसू डाल देता है इसलिए बच्चा पेदा होता है हमको तो सुन करके लगा कि हिंदू धरम तो नहीं खत्रे में है लेकिन इस देश में बिग् जान बुझ करके किया जाता है क्योंकि ये एक डिजाइन है डिजाइन ये है कि इतनी बार जूट बोलो कि वो जूट को ही लोग सच मानने लगें और इसलिए ये बात आज बार बार बोली जा रही है कि पॉलिटिक्स इस आल अबाउट परसेप्शन नो मैं पॉलिटिक्स इस आल अबाउट परस्पेक्टिव देश के पहले रेल मंत्री बने उनीस वबावन में और लाल बहादूर सास्त्री रेल मंत्री बने इत्तफाक देखेगा पैदा कहां हुए मुगल सराई में मुगल सराई स्टेशन का नाम बदला गया किनके नाम पर रखा गया क्या थे इन दे आल उपाद ध्याए संभिधान लागू होने के बाद देश के पहले रेल मंत्री बने उनीस वबावन में और लाल बहादूर सास्त्री रेल मंत्री बने इत्तफाक देखेगा पैदा कहां हुए मुगल सराई में मुगल सराई स्टेशन का नाम बदला गया किनके नाम पर रखा गया क्या थे दिन का जो खेला चल रहा है उसके लिए शुटेवल नाम है दिन द्यालुपाध्याय और रेल मंत्री थे लाल बहादुर सास्त्री मुगल सराय में ही पैदा हुए और रेल मंत्री रहते हुए एक रेल दुरघटना हो गई थी तुन्होंने इस्तिफा दे दिया था यह राजनितिक मुले और वो राजनितिक मुले आज कहां पहुच गया है वो राजनितिक मुले वहां पहुच गया है कि पहले धाई साल तक जेटली जी ने बताया नहीं कि मालिया से वो मिले हैं बताया कि मालिया से मिले हैं इंतजार करते रहे सेटिंग किया होगा कि मालिया को मत बोलना य यार सब गरवड हो जाएगा तो मालिया ने कहा कि नहीं हम मिले थे जब मालिया ने कहा कि हम मिले थे तो जेटली भी बोले कि हम भी मिले थे थोरी देर के लिए मिले थे मुझे मालिया पर भरोसा नहीं है बिल्कुल भी भरोसा नहीं है जो 9000 करोर रुपया ले करके भाग जाए उस पर कैसे भरोसा कर सकते हैं कोई मेरा 9 रुपया ले करके भाग जाएगा हम उस पर भरोसा नहीं करेंगो तो 9000 ले करके भाग गया है हम अपने देश के बित मंत्री पर ही भरोसा करना चाहते हैं जैसे हम देखें हैं लाल बहादुर सास्त्री भी रेल मंत्री थे महात्मा गांधी थे तमाम तरीके के लोग थे क्या ये भरोसे के काबिल हैं इन पर भरोसा किया जा सकता है ये पहले नहीं बताये कि मिले थे जब म जुलूल सवालों का जवाब लेने के लिए पढ़ान मंत्री नहीं है हम जवाब देंगे तो कानूर मंत्री का जो सवाल होगा उस पर ग्रिह मंत्री बोलेंगे ग्रिह मंत्री के सवाल पर बीत मंत्री बोलेंगे बीत मंत्री पर रक्षा मंत्री बोलेंगे कि कोई भी मंत्री अपने मंत्राले से जुड़ा हुआ बात नहीं बोलेगा बाकी दुनिया भर की बात बोलेगा मेरे जो है एक मित्र ने हमको एक दिन इन बॉक्स किया बोला कि एक भाजपा का स्पोक्स परसन आता है डाक्टर कहता है अपने आपको तो बोला उससे पूछिएगा कि दो जोर दोर बराबर कितना होता है तो पहले चेक करेगा कि कॉंग्रेस के वक्त में कितना होता था अरे तब भी चार होता था आप भी चार होता है और आगे भी चार होगा इसमें क्या दिक्कत है हर बात के लिए बात को गुम्राह कैसे करना है तो बित मंत्री के बचाओं में आई भाजपा और भाजपा नहीं उस दिन तो बित मंत्री पार्लामेंट गए ही नहीं थे एक लाल मंत्री ने जिम्मेबारी लेते हुए कहा कि हम इस्तिफा देंगे क्योंकि हम रेल मंत्री हैं हमारे राज-काज में रेल की दुरखटना हो रही है और मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं कि आपको रेल मंत्री का नाम भी याद नहीं होगा क्योंकि कोई भी मंतरी अपना काम करेगा तब तो उसका नाम आपको याद रहेगा अब देश का परधान मंतरी जो है वो विदेश मंतरी का काम कर रहा है दुनिया घूम रहा है ये जो ये जो situation है इस situation को आप देखिए और आप समझिए कि सच क्या है जूट क्या है हर बात को कैसे twist किया जाता है कैसे इतिहास को तोरा मरोडा जाता है कैसे गांधी जी का भी चसमा इस्तेमाल कर लिया जाता है मने कहते हैं न मुख मे राम बगल में छूडी मुख मे नाथू राम बगल में गांधी ये कैसे इस्तेमाल कर रहे है सब कुछ कहेंगे गांधी जी महान आदमी थी है गांधी जी अपना पकाना साफ करते थे गांधी जी साधा जीवन उच विचार करते थे और गांधी जी का कोई भी चीज अपने उपर लागू नहीं कराएंगे ना साधा जीवन उच विचार लागू करेंगे ना रूरल एकॉनमी को लागू करेंगे ना किसानों के आत्म हत्या पे कुछ बोलेंगे ना गांधी की हत्या पे कुछ बोलेंगे किसी में हिम्मत नहीं है ये कहने की और अपनी नाकामी को छुपाने के लिए सारा का सारा दोस जो है वो किसी और के सर पे मर देना है मसलन कि भाजपा ने कहा कि NPA जो है वो तो कॉंग्रेस के टाइम पे हुआ था करप्षन जो है वो तो कॉंग्रेस के टाइम पे हुआ था कॉंग्रेस के टाइम पे महंगाई नहीं थी क्या तब पेट्रोल महंगा नहीं मिल रहा था अरे किसान आत्मत्या तो कॉंग्रेस के बक्त में भी होता था हम स्विकार करते हैं भाई कि यह सारी समस्या जो है 2014 से शुरू नहीं हुई है यह हम स्विकार करते हैं लेकिन अगर ये आप कह दें कि तू चोर मैं चोर इसलिए चोरी बहुत अच्छा है ये तो हम मानने के लिए तैयार नहीं है ये तो जवाब नहीं होता है तू चोर मैं चोर इसलिए चोरी मुद्दा नहीं है इसको हम कैसे म मालने यह सवाल में आपके सामने रख रहा हूं इन पीए था करप्षन था इन जो समस्याएं हैं इस समस्या से ही निजात के लिए लोगों ने आपको प्रधान मंत्री बनाया नया सरकार चुन करके लाया नहीं तो वही लोग कॉंटिन्यू कर रहे होते क्या दिक्कत है अरे कम से कम इतिहास तो जूट नहीं बोलते न मन मुहन सींग पढ़े लिखे वेक्ति हैं कम से कम एकॉनमी पढ़े हुए थे एकॉनमी समझे हुए थे तो कोई लाल भादर सास्तरे की बात कर रहा हूं तो देश में क्या होना चाहिए लोकतंत्र में क्या होना चाहिए क्या जरूरी है हमारे आने वाली पीड़ी के लिए समानता क्यूं जरूरी है समाज के लिए मैं इस पर बात कर रहा हूं और यह क्या मतलब होता है हर सवाल को गुमरा है ना कि इतने सालों का गढधा है सतर साल में कॉंग्रेस ने जो है इस देश को लूट लिया है तो उसको ठीक करने में वक्त मिलेगा एक तो सतर साल जब ये बोलते हैं तब जो है ये उसमें बीपी सिंग को भी जोर लेते हैं अटल बहारी बाजपई के छह साल को भी जोर ले देता है कि 1100 साल के बाद जो है कि हिंदू प्रधान मंत्री बना है इस पर विचार कीजिए कि गांधी क्या कहते थे गांधी कहते थे कि इस्वर अल्ला तेरे नाम सबको सनमती दे भगवान आज देश का जो प्रधान मंत्री है वो कब्रिस्तान और समसान की बात कर रहा है यह जो situation है इस situation में हमको यह विचार करना परेगा कि हम किस तरीके से देश का निर्मान करेंगे और देश का निर्मान करने के संबंध में एक important बात मैं आपको बता दूँ इस देश का जो democratic procedure है उस procedure पे हमको stick होना परेगा क्या है procedure प्रोसीजर ये है कि पिछली सरकार की जो गलतियां थी उन गलतियों से जनता नाखुस थी और जनता ने parliamentary democracy में नए लोगों को अपना मत दिया और नए लोगों की सरकार बनी अब नए लोगों की जब सरकार बनी वो भी यदी गलती कर रहे हैं वो भी जो वादा किय वो यदी पूरा नहीं कर रहे हैं तो उनको भी सत्ता से जाना चाहिए यही लोकतंत्र है यही parliamentary democracy है यह हमको दिमाग में डालना चाहिए और यह बात हमारे दिमाग में ना आए इस दिसा में हम सोच ना पाएं इसलिए यह जो आप कहते हैं ना सच का तो छोड़ दीजिए ज Congress के वक्त में इतना लाख करोड हो गया था होगा लेकिन आप से तो हिसाब हम तब का पुछेंगे ना जब आप अपरील 2014 से लेकर के अपरील 2018 के बीच में 3,16,000 करोर रुपया जो है लोन का corporate loan का माफ कर दिये हैं बित मंत्री रहते हुए यह सवाल तो हम आप से पुछेंग और यह सवाल जब आप पूछेंगे तो साप साप आपको कह दिया जाएगा कि Congress ने जो गलती की है उसकी वज़े से आथ जो भी समस्या है वो देश जूज रहा है तो कल को अपनी नाकामी चुपाने के लिए परधान मंत्री कह देंगे कि पिछले 5 साल में हम कुछ इसलिए नहीं कर पाया है क्योंकि हम Congress के वक्त में पैदा हुए थे इस बहानेवाजी का क्या मतलब है और हम एक ideological प्रस्ण आप से पूछ रहे हैं लोगतंत्र के हवाले से सवाल हम आप से पूछ रहे हैं कि लोगतंत्र को कैसे चलना चाहिए लोगतंत्र में क्या जरूरी है और दिखाने के लिए तयार है हमारे डिग्री देख लिजए हमने जो पढ़ा है हमने यह पढ़ा है कि लोगतंत्र में लोग सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं और आज लोग के सवाल को अलग अलग तरीके से गुम्रह किया जा रहा है बुन्यादी सवाल क्या है बुन्यादी सिक्षा नहीं मिलेगी तो देश आगे कैसे बढ़ेगा सबसे बुन्यादी चीज है सिक्षा सिक्षा में लगातार बजट कट किया जा रहा है जो किसान है जो सब के लिए अनाज पैदा करते हैं सब का पेट भरते हैं परधान मंत्री जी के लिए भी मस्रूम वही उगाते ह हैं किसान ही उगाते हैं वो किसान आत्म हत्या कर रहे हैं यह सबाल है मजदूरों को उनकी निवंतम मजदूरी नहीं मिल रही है आए दिन सफाई कर्मचारी गटर में उतर करके जहरीली गयस से मर जा रहे हैं और सरकार के जो समर्थक हैं वो अजीवों गरीब बयान देते ह एक तो जजज सहाब हैं मने नयाई पालिका भी रोधी होगी उनके उस सवाल से एक जजज सहाब ने कहा कि मोर मोरनी के आंख में आंसू डाल देता है इसलिए बच्चा पईदा होता है हमको तो सुन करके लगा कि हिंदू धरम तो नहीं खत्रे में है लेकिन इस देश में जान बूझ करके किया जाता है क्योंकि ये एक डिजाइन है डिजाइन ये है कि इतनी बार जूट बोलो कि वो जूट को ही लोग सच मानने लगें और इसलिए ये बात आज बार बार बोली जा रही है कि पॉलिटिक्स इस अल अबाउट परसेप्शन नो मैं पॉलिटिक्स इसलिए फॉट पॉलिटिक्स इसलिए। परस्पेक्टिव ये और परसपेक्टिव क्या होता हे परसपेक्टिव ये होता है कि देश में यदि इउक्विलीटi है डिमोकरेसी नहीं बची रहेगी और इस इनीक्विलीटिए को तिकायर रखने के लिए ये गुमनलिजाम, क है देश के किसी भी Mireit के पुजारी से उस आयप के द्वारा आप अपने घर में पुजा कर वा सकते हैं नहीं क कराई यह कोई दिककत नहीं है हिंदु धर्म को मानिये उसमें भी कोई दिककत नहीं ह् लेकिन ये तो सुचिए गाना कि आप कौन से हिंदू होना चाहते हैं जैसरे राम बोल करके किसी गर्ववती महला का पेट फार करके इसकी बच्चा को तलवार की नोख पे लहराने वाला हिंदू होना चाहते हैं या गांधी की तरह इस देश में हिंदू-मुसल्मान एकता के लिए हे राम बोलते हुए सामपरदाइक की गोली खा करके मर जाना चाहते हैं यह आपको टै करना है कि आपको किस तरीके का लोक तंत्र चाहिए आपको यह लोक तंत्र चाहिए जहां देश के प्रधान मंत्री को प्रधान मंत्री के बतौर नहीं सेर के बतौर प्रस्तूत किया जाता है अब बताई आप प्रधान मंत्री चुने थे ना इनके समर्थक कहते हैं कि शेर हैं हम बोले शेर हैं तो जंगल में क्या कर रहे हैं यहां क्या कर रहे हैं शेर तो जंगल में रहता है या चीडियां घर में रहता है एक बाद और बोले एक बार एक ऐसे ही इनका समर्थक हमसे उलज गया अम मुमन हम उलजते नहीं है लेकिन आते हो देखे हो ये काम भी इंसां नि करता है कि सेर के गले में पट्टा डाल करकर उसको घुमाता है तो हम इंसाण हम और हमको इंसान ही होना पसंद है और तुमको अगर लगता है कि सही में ये इतने मजबूत विक्ती है तो फिर क्या जरूरत है बताए राफिल खरीदने का जरूरत है क्या करेंगे खरीद करके परदान मंत्री को बॉर्डर पे ख़़ा कर दो परदान मंत्री जो है बोल-बोल करके पाकिस्तानियों को मार देंगे इतना फेकेंगे चारो खाने चित फिर भी फिर भी अगर दो-चार पाकिस्तानी बंदूक लेकरके इधर उधर बच जाए तो परधान मंत्री सलमान खान की तरफ 46 खोलेंगे 56 का सीना दिखाएंगे ये क्या चल रहा है और एक गांधी के बारे में आइंस्टाइन ने कहा कि आने वाली पीड़ी ये भरोसा नहीं करेगी कि इस हार मांस का व्यक्ति जो है वो चलता फिरता था वो जिंदा था वो इंसान था वो थे गांधी गांधी लाठी रख लेके चलते थे किसी को डराने के अपने सहारे के लिए लेकर के चलते थे आधी धोती पहनते थे आधी धोती लपेटते थे और डिगनिटी के लिए उन्होंने खुद चरका उठाया अपना बात्रून खुद साफ किया देश की मजबूती के लिए रूरल एकॉनमी की बात की देश में हिंदू-मुसल्मान एक ता के लिए ना सिर्फ बात की बलकी जान गवादी और आज गांधी के नाम पे गांधी के इस देश को हम जिस तरफ लेकर के जा रहे हैं मैं समझता हूँ कि वो रास्ता अंधकार को गड़्थे का रास्ता है गांधी के रास्ते पे हमको चलना परेगा भगष सिंग के सबसे इंपौर्टेंट चीज है में वह बता रहा हूं कि इन तीनों में कौमन ये था कि ये तीनों हर प्रकार की और समानता के खिलाफ थे और समानता के पक्ष में थे और जब तक हम equality को establish नहीं करेंगे society में देश मजबूत नहीं हो सकता है और देश में equality को establish करने के लिए आज जरूरत इस बात की है कि जो corporate monopoly है उस corporate monopoly को break करके इस देश के भीतर जो छोटे छोटे entrepreneurs हैं जो small scale industries में काम करने वाले लोग हैं जो medium scale industries में काम करने वाले लोग हैं उनको हमको promote करना परेगा मज़ेदार बात आपको बताता हूँ लाल बहादूर सास्त्री संबिधान लागू होने के बाद देश के पहले रिल मंत्री बने उनीस सो बावन में और लाल बहादूर सास्त्री रिल मंत्री बने इत्फाक देखेगा पैदा कहा हुए मुगल सराई में मुगल सराई station का नाम बदला गया किनके नाम पर रखा गया एक मज़ेदार बात आपको बताता हूँ लाल बहादूर सास्त्री संबिधान लागू होने के बाद उनीस सो बावन में संबिधान लागू होने के बाद देश के पहले रिल मंत्री बने उनीस सो बावन में और लाल बहादूर सास्त्री रिल मंत्री बने इत्फाक देखेगा पैदा कहा हुए मुगल सराई में मुगल सराई स्टेशन का नाम बदला गया किनके नाम पर रखा गया क्या थे दिन दे आलुपाध्याई रेल मंतरी थे बित मंतरी थे परधान मंतरी थे देश के किसान आंदोलन में सहीद हो गये थे क्या कि मजदूरा के आंदोलन में शहीद हुए थे हिंदू मुसल्मान का जो खेला चल रहा है उसके लिए एक सुटेवन नाम है दिन दे आलुपाध्याई और रेल मंत्री थे लाल बहादूर सास्तरी मुगल सराय में ही पैदा हुए और रेल मंत्री रहते हुए एक रेल दुरघटना हो गई थी तो उन्होंने इस्तिफा दे दिया था ये हैं राजनितिक मूले और वो राजनितिक मूले आज कहां पहुँच गया है वो राजनितिक मूले वहां पहुँच गया है कि पहले धाई साल तक जेटली जी ने बताया नहीं कि मालिया से वो मिले है बताया कि मालिया से मिले है इंतजार करते रहे सेटिंग किया होगा कि मालिया को मत बोलना यार कि तुम से मिले थे मालिया कहा कि नहीं पैसा तो हम लेकर के आये हैं हमको वापस देश बुलाओ बोला अभी आओगे चुनाओ है यार सब गरवर हो जाएगा तो मालिया ने कहा कि नहीं हम मिले थे जब मालिया ने कहा कि हम मिले थे तो जेटली भी बोले कि हाँ हम भी मिले थे थोरी देर के लिए मिले थे मुझे मालिया पे भरोसा नहीं है बिल्कुल भी भरोसा नहीं है जो 9000 करोर रुपया ले करके भाग जाए उस पर कैसे भरोसा कर सकते हैं कोई मेरा 9 रुपया ले करके भाग जाएगा हम उस पर भरोसा नहीं करेंगो तो 9000 ले करके भाग गया है हम अपने देश के बित मंत्री पर ही भरोसा करना चाहते हैं जैसे हम देखें हैं लाल बहादुर सास्त्री भी रेल मंत्री थे महात्मा गांधी थे तमाम तरीके के लोग थे क्या यह भरोसे के काबिल है इन पर भरोसा किया जा सकता है यह पहले नहीं बताए कि मिले थे जो माल जुलूल सवालों का जवाब देने के लिए पधान मंत्री नहीं है हम जवाब देंगे तो कानून मंत्री का जो सवाल होगा उस पर ग्रिह मंत्री बोलेंगे ग्रिह मंत्री के सवाल पर बीत मंत्री बोलेंगे बीत मंत्री पर रक्षा मंत्री बोलेंगे कि कोई भी मंत्री अपने मंत्राले से जुड़ा हुआ बात नहीं बोलेगा बाकी दुनिया भर की बात बोलेगा मेरे जो है एक मित्र ने हमको एक दिन इन बॉक्स किया बोला कि एक भाजपा का स्पोक्स परसन आता है डाक्टर कहता है अपने आपको तो बोला उससे पूछिएगा कि दो जोर दोर बड़ाबर कितना होता है तो पहले चेक करेगा कि कॉंग्रेस के वक्त में कितना होता था अरे तब भी चार होता था आप भी चार होता है और आगे भी चार होगा इसमें क्या दिक्कत है हर बात के लिए बात को गुमराह कैसे करना है तो बित मंत्री के बचाओं में आई भाजपा और भाजपा नहीं उस दिन तो बित मंत्री पार्लामेंट गए ही नहीं थे एक लाल मन्त्री ने जिमेबारी लेते हुए कहा के हम इस्तिफादेंगे क्योंकि हम Ready मन्त्री है हमारे राजज काज में रेल की दुर्खटना हो रही है और मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता रोगई कोले मंदे का नाम भी याद नहीं होगा क्योंकि क्योंकि कोई भी मंद्री अपना काम करेगा तब तो उसका नाम आपको याद रहेगा आप आप देश का पर्थान मंद्री जो है वह वह विदेश मंत्री का काम कर रहा है दुणिया घूम रहा है यह जो यह जो situation है इस situation को आप देखिए और आप समझिए कि सच क्या है जूट क्या है हर बात को कैसे twist किया जाता है कैसे इतिहास को तोरा मरोडा जाता है कैसे गांधी जी का भी चस्मा इस्तेमाल कर लिया जाता है मनें कहते हैं ना मुख में राम बगल में छूडी मुख में नाथू राम बगल में गांधी यह कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं सब कुछ कहेंगे गांधी जी महान आदमी थिये गांधी जी अपना पखाना साफ करते थे गांधी जी साधा जीवन उच्छ विचार करते थे और गां संत्री कोई एक बड़ा नेता कोई एक responsible ब्यक्ति जो खुल करके कहे कि गांधी की हत्या नाथुराम गोडसे ने की इसलिए हम गाथुराम गोडसे को आतंकवादी समझते हैं गाथुराम गोडसे को मुर्दावाद कहते हैं किसी में हिम्मत नहीं है यह कहने की और अपनी नाक कॉंग्रेस के टाइम पे हुआ था करप्सन जो है वो तो कॉंग्रेस के टाइम पे हुआ था कॉंग्रेस के टाइम पे महंगाई नहीं थी क्या तब पेट्रोल महंगा नहीं मिल रहा था अरे किसान आत्म हत्या तो कॉंग्रेस के बक्त में भी होता था हम स्विकार करते हैं कि यह सारी समस्या जो है 2014 से शुरू नहीं हुई है यह हम स्विकार करते हैं लेकिन अगर यह आप कह दें कि तू चोर मैं चोर इसलिए चोड़ी बहुत अच्छा है यह तो हम मानने के लिए तयार नहीं है यह तो जवाब नहीं होता है तू चोड मैं चोड इसलिए चोड़ी मुद्दा नहीं है इसको हम कैसे मान लें इस देश के नौजवान कैसे मान लें ये सवाल में आपके सामने रख रहा हूं इन पीए था करप्षन था इन जो समस्याएं हैं इस समस्या से ही निजात के लिए लोगों ने आपको परधान मंतरी बनाया नया सरकार चुन करके लाया नहीं तो वहीं लोग कॉंटिन्यू कर रहे होते क्या दिक्कत है अरे कम से कम इतिहास तो जूट नहीं बोलते न मनमुहन पढ़े लिखे वेक्ति हैं कम से कम इकानमी परहे हुए थे इकानमी समझे हुए थे तो कोई एकानमी डिसीजन लेते तो दीमोनेटाइजिसन जैसा ब्लंडर तो कम से कम नहीं किये होते यह तो होता ना मैं किसी के समर्थन में नहीं बोल रहा हूं आज जब मैं गांधी की बात कर रहा हूं लाल भादर सास्तरी की बात कर रहा हूं तो देश में क्या होना चाहिए लोकतंतर में क्या होना चाहिए क्या जरूरी है हमारे आने वाली पीड़ी के लिए समानता क्यों जरूरी है समाज के लिए मैं इस पर बात कर रहा हूं और यह क्या मतलब होता है हर सवा को गुमराह करके आप नहरू के पास पहुचा देना चाहते हैं अजीब बात है मुझे तो लग रहा है कि इस दिन आप लोग इंतजार कीजिए किसी दिन स्टेट्मेंट आएगा मुधी जीजी का मुधी जीसे कह रहा है न कि इतने सालों का गढधा है तो उसको ठीक करने में वक्त मिलेगा यग तो सतर बढ़ करके कोई इनका समर्थक तो ये जाके कह देता है कि 1100 साल के बाद जो है कि हिंदू परधान मंत्री बना है इस पे विचार कीजिए कि गांधी क्या कहते थे गांधी कहते थे कि इस्वर अल्ला तेरे उनाम सबको सनमती दे भगवान आज देश का जो परधान मंत्री है वो कबरिस्तान और समसान की बात कर रहा है आप हिंदूस्तान की बात कीजिए आप कबरिस्तान और समसान की बात क्यों कर रहे हैं आपको हिंदूस्तान की बात करने के लिए इस देश का परधान मंत्री बनाया गया है लेकिन आप हिंदुस्तान की बात नहीं करेंगे यह जो situation है इस situation में हमको यह विचार करना परेगा कि हम किस तरीके से देश का निर्मान करेंगे और देश का निर्मान करने के संबंध में एक important बात मैं आपको बता दूँ इस देश का जो democratic procedure है उस procedure पे हमको stick होना परेगा क्या है procedure यह है कि पिछली सरकार की जो गलतियां थी उन गलतियों से जनता नाखुस थी और जनता ने parliamentary democracy में नए लोगों को अपना मत दिया और नए लोगों की सरकार बनी अब नए लोगों की जब सरकार बनी वो भी यदी गलती कर रहे हैं वो भी जो वादा किया वो यदी ना आए इस दिसा में हम सोच ना पाएं इसलिए ये जो आप कहते हैं ना सच का तो छोड़ दीजिए जूट जो है वो इस तरकदर हमारे दिमाग में घुसाया जा रहा है कि हम सच के इर्दगिर्द भी नहीं पहुँच बाते हैं और वो क्या है साब साब कहते हैं कि NPA कॉं 2018 के बीच में तीन लाख सोलह हजार करोर रुपया जो है लोन का कॉर्पोरेट लोन का माफ कर दिये हैं बित मंत्री रहते हुए ये सवाल तो हम आप से पूछेंगे ना कि ये सवाल जो है हम पूछने के लिए इंद्रा गंधी से जाएं ये सवाल पूछने के लिए हम मंत्री कह देंगे कि पिछले पांच साल में हम कुछ इसलिए नहीं कर पाया है क्योंकि हम कॉंग्रेस के वक्त में पैदा हुए थे इस बहानेवाजी का क्या मतलब है और हम एक ideological प्रस्ण आप से पूछ रहे हैं लोगतंतर के हवाले से ये सवाल हम आप से पूछ रहे हैं कि लोगतंतर को कैसे चलना चाहिए लोगतंतर में क्या ज़रूरी है और लोगतंतर में जो हमने पढ़ा है मने हम डिग्री भी दिखाने के लिए तयार है हमारे डिग्री देख लिजे हमने जो पढ़ा है हमने ये पढ़ा है कि लोग तंत्र में लोग सबसे important होते हैं और आज लोग के सवाल को अलग-अलग तरीके से गुमराह किया जा रहा है बुनियादी सवाल क्या है बुनियादी सवाल ये है कि देश के भीतर सिक्षा में बजट कटवती क्यों की जा रही है यदि इस देश के गरीब लोग नहीं पढ़ेंगे इस देश के आम आवाम नहीं पढ़ेंगे इस देश में महलाओं को सिक्षा नहीं मिलेगी तो देश आगे कैसे बढ़ेगा सबसे बुन्यादी चीज है सिक्षा सिक्षा में लगातार बजट कट किया जा रहा है जो किसान हैं जो सब के लिए अनाज पैदा करते हैं सब का पेट भरते हैं प्रधान मंत्री जी के लिए भी मस्रूम वही उगाते हैं किसान ही उगाते हैं वो किसान आत्म हत्या कर रहे हैं ये सवाल है मजदूरों को उनकी नियुंतम मजदूरी नहीं मिल रही है आए दिन सफाई कर्मचारी गटर में उतर करके जहरीली गैस से मर जा रहे हैं और सरकार के जो समर्थक हैं वो अजीवो गरीब बयान देते हैं एक तो जजज सहाब है मने नयाई पालिका भी रोधी होगी उनके उस सवाल से एक जजज सहाब ने कहा कि मोर मोर्णी के आंख में आंसू डाल देता है इसलिए बच्चा पईदा होता हमको तो सुन करके लगा कि हिंदू धरम तो नहीं खत्रे में है लेकिन इस देश में विग्यान, लौजी, गनीत, दर्सन, इतिहास ये जरूर खत्रे में है इस तरीके की बातें जो है वो की जाती है और ये आप मत समझिए कि ये ऐसे ही किया जाता है ये जान बुझ करके किया जाता है क्योंकि ये एक डिजाइन है डिजाइन ये है कि इतनी बार जूट बोलो कि वो जूट को ही लोग सच मानने लगे और इसलिए ये बात आज बार बार बोली जा रही है कि politics is all about perception no man politics is just not all about perception politics is all about perspective that is more important that we have to understand और perspective क्या होता है perspective ये होता है कि देश में यदि inequality है democracy नहीं बची रहेगी और उस inequality को टिकाय रखने के लिए ये कॉमनल इजाम, कास्ट इजाम PTR की ये अलग अलग तरह के जो regressive structure हैं society के उसको दुवारा मजबूत किया जाएगा उसको दुवारा ठीक किया जाएगा अभी एक नया एप आया है देश के किसी भी मंदिर के पुजारी से उस एप के दौरा आप अपने घर में पुजा करवा सकते हैं ने ने कराईए, कोई दिक्कत नहीं है हिंदू धरम को मानिये उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है लेकिन ये तो सुचिएगा ना कि आप कौन से हिंदू होना चाहते हैं जैसरीराम बोल करके किसी गर्ववती महला का पेट फार करके उसकी बच्चा को तलवार की नोख पे हिराने वाला हिंदू होना चाहते हैं या गांधी की तरह इस देश में हिंदू-मुसल्मान एकता के लिए हेराम बोलते हुए सामपरदाइक की गोली खाकर के मर जाना चाहते हैं यह आपको तै करना है यह आपको तै करना है आपको ये लोक तंत्र चाहिए, जहां देस के प्रधान मंत्री को प्रधान मंत्री के बतौर नहीं, शेर के बतौर प्रस्तूत किया जाता है, अब बताई, आप प्रधान मंत्री चुने थे न, इनके समर्थक कहते हैं कि शेर हैं, और हम बोले शेर हैं तो जंगल में क्या कर र शेर तो जंगल में रहता है या चीडियां घर में रहता है एक बाद और बोले एक बार एक ऐसे ही इनका समर्थक हम से उलज गया अमम्ममन हम उलजते नहीं है लेकिन उलज गया बोलाए तुम क्या बोलोगे प्रधान मंतरी हमारे शेर हैं हम बोले सुनो दोस्त किसी सेर को किस को इनसान ही होना पसंद है और तुमको अगर लगता है कि सही में यतने मजबूत विकती है तो फिर क्या जरूरत क्या करेंगे क्षरीद कर जो है नियुकर मंत्री जो हैए बॉन बॉन कर के पाकिस्तानियों को मार देंगे इतना फेकेंगे इतना फेकेंगे अ कि चारों खाने चित जा फिर भी फिर दो चार पाकिस्तानी बंदूक लेकर के इधर उधर बच जाए तो परधानमंत्री सलमान खान की तरह सट खोलेंगे 56 का सीना दिखाएंगे ये क्या चल रहा है और एक गांधी के बारे में आइंस्टाइन ने कहा कि आने वाली पीड़ी ये भरोसा नहीं करेगी कि इस हार मांस का व्यक्ति जो है वो चलता फिरता था वो जिंदा था वो इंसान था वो थे गांधी गांधी लाठी रख लेके चलते थे किसी को डराने के अपने सहारे के लिए लेकर के चलते थे आधी धोती पहनते थे आधी धोती लपेटते थे और डिगनीटी के लिए उन्होंने खुद चरका उठाया अपना बात्रून खुद साफ किया देश की मजबूती के लिए रूरल एकॉनमी की बात की देश में हिंदू-मुसल्मान एक多 के लिए ना सिर्फ बात की बलकि जान गवादी और आज गांधी के नाम पर गांधी के इस देश को हम जिस तरफ लेकर के जा रहे हैं मैं समझता हूं कि वो रास्ता अंधकार के और घड़े का रास्ता है गांधी के रास्ते पे हमको चलना परेगा भगस शिंग के रास कि और समानता के खिलाफ थे और समानता के पक्ष में थे और जब तक हम equality को establish नहीं करेंगे society में देश मजबूत नहीं हो सकता है और देश में equality को establish करने के लिए आज जरूरत इस बात की है कि जो corporate monopoly है उस corporate monopoly को break करके इस देश के भीतर जो चोटे चोटे entrepreneurs हैं जो small scale industries में काम करने वाले लोग हैं जो medium scale industries में काम करने वाले लोग हैं उनको हमको promote करना परेगा झाल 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 झाल